क्वालिटी का भरोसा चाहिए तो प्रमोद ज्वेलर्स आइए, जो लेकर आए हैं शगुन कलेक्शन का एक खूबसूरत तोहफा। हर तीस हजार रूपए की खरीद पर पाइए एक lucky draw coupon. Lucky draw योजना में वेस्पा जीतने का सुनहरा मौका और भी कई सारे आकर्षक इनाम। जल्दी करें।
Pramod jewellers, Pardhi Nagar, Hingna road, Nagpur. TNC apply.
मवेशी तस्करी को लेकर चल रही गैंगवॉर में मोमिनपुरा के अपराधियों ने उत्तर nagpur के प्रतिद्वंदियों पर फायरिंग कर दी। शुक्रवार की तड़के कपिल नगर के सम्राट अशोक चौक पर हुई इस वारदात में दो अपराधी जख्मी हो गए। वही अपराध को काबू करने में और चुनाव के दौर के चलते nagpur पुलिस आयुक्त पुलिस बल के साथ रूट मार्च करते नजर आ रहे हैं।
इस घटना के बाद शहर पुलिस में हड़कंप मचा हुआ है। जख्मी इमरान सोनू उर्फ बंदर अब्दुल सत्तार तथा शेख अमजद शेख शब्बीर कामगार नगर है। घटना के सूत्रधार शेख शादाब शेख गुलाब डोबी अंसार नगर मोमिनपुरा को गिरफ्तार किया गया है। उसका साथी सोहेल बावला बेबी कॉलोनी हरी उर्फ रेहान शेख शारदा चौक नजीम मुस्तफ़ा खान महेंद्र नगर नौशाद कुरैशी उर्फ जवाई तथा गुड्डू उर्फ दादा अंसारी डोबी मोमिनपुरा निवासी फरार है। सोनू उर्फ बंदर के खिलाफ हमले तथा दूसरे मामले दर्ज है। उसका मित्र अमजद भी अपराधी बताया जाता है। फायरिंग का सूत्रधार सादाब मवेशी तस्करी करता है। वह मोमिनपुरा का इप्पा गैंग से जुड़ा हुआ है। उनकी पुलिस से भी रिश्ते हैं। उसकी मवेशी तस्करी को लेकर सोनू उर्फ बंदर से रंजिश चल रही है। सोनू भी पेशेवर मवेशी तस्कर है। मवेशी तस्करी में काफी कमाई होने से हाल में उसे लिप्त आरोपियों की संख्या बढ़ गई है। शादाब को संदेह था कि सोनू मुखबिरी करके उसकी गतिविधियों को पुलिस को सूचना देता है। शुक्रवार के तड़के चार बजे सोनू अपने मित्र अमजद शेख तथा वसीम खान के साथ दोपहिया पर सवार होकर मोमिनपुरा में आया। वहां उसका शादाब से सामना हो गया। शादाब ने उसे मेरे एरिया में आकर काम नहीं करना बोलते हुए धमकाने लगा। दोनों के बीच गाली गलौज और मारपीट हो गई। मोमिनपुरा में शादाब का दबदबा होने से सोनू ने विवाद बढ़ाना उचित नहीं समझा। उसी वक्त उसे कुछ लोग इनोवा में मवेशी ले जाते हुए दिखाई दिए। उसमें से शादाब, उसका साथी सोहेल बावला उतरा। शादाब ने गालियां देते हुए सोनू की ओर माउजर से तीन गोलियां दाग दी, जिसके बाद पुलिस को सूचना दी गई। पुलिस ने मामले को गंभीरता से लेते हुए आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ प्रकाश श्रृंखलवार की रिपोर्ट।